सो जैसा कि गाइस हमने पिछले वीडियो में देखा था कि हम कैसे CSS का सिंटैक्स लिखते हैं और किस तरीके से हमारे CSS में प्रॉपर्टीज़ का यूज़ किया जाता है और क्या क्या तरीके हैं जिससे हम HTML के एलिमेंट में CSS की प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे CSS के सिलेक्टर के बारे में और आपको बताऊंगा कि हम किस तरीके से क्लासेस में, ID में और इवन एलिमेंट के अंदर हम CSS की प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। So without wasting your time let's get started. तो पिछले वीडियो में मैंने स्टाइल टैग के बारे में बात किया था और बताया था कि आप किस तरीके से कंटेनर को चेंज कर सकते हो, कलर को उसके। मैं क्या करूँगा, मैं एक नई फाइल बनाऊँगा जिसका नाम है tut2.html और I repeat कि अभी हम CSS की फ़ाइल नहीं बनाएंगे। CSS की फ़ाइल हम एक सर्टन लेवल ऑफ नॉलेज के बाद ही बनाएंगे, because अभी हम उस स्टेज पे नहीं पहुँचे जहाँ हमें CSS की अलग फ़ाइल बनानी चाहिए। सो मैं आपको स्टाइल टैग के अंदर ही CSS सिखाने वाला हूँ। सो मैं इधर लिखूँगा CSS selectors और इसके अंदर हम बात करेंगे कि वो कौन कौन से तरीके हैं जिससे आप CSS की प्रॉपर्टी को ऐड कर सकते हो। सो अगर मैं इधर लिखूँ स्टाइल और मैं इधर एक प्रीटी मच कुछ चीज़ें बना देता हूँ, जस्ट लाइक कि एक डिव बना देता हूँ, div dot container और उसके अंदर एक हेडिंग दे देता हूँ h1 और उसके अंदर मैं लिख देता हूँ I love BMW, ठीक है। एंड कुछ पैराग्राफ लिख देते हैं इसके अंदर, जस्ट लाइक लॉरेम, और इतना काफ़ी होगा मेरे ख्याल से। सो मैं अभी इसको ओपन विथ लाइव सर्वर करूँगा जैसे ही। सो आप देख सकते हो ये मेरा ओपन हो रहा है और ये देखो इधर I love BMW और इधर ये एक डमी टेक्स्ट आ चुका है। अब मैं वापस जाऊंगा इसके अंदर। अब हम इसके ऊपर एक CSS property लगाएंगे। सो पहला रास्ता ये है कि मैं इस डिव के ऊपर लगा दूं डायरेक्ट, I repeat इस एलिमेंट के ऊपर लगाऊँ। उसका मतलब क्या है मेरा उससे, सो मैं आपको दिखाता हूँ। अगर मैं इधर लिखूँ डिव और इस तरीके से लिखूँ कुछ और इधर लिखूँ बैकग्राउंड कलर और इधर रेड कर दूँ, सेव करूँ इसको, तो ये देखो ये रेड हो चुका है। बट अगर मैं कोई और डिव बनाऊंगा जस्ट लाइक डिव और उसके अंदर मैं एक पैराग्राफ दूंगा तो वो भी same to same red colour का हो जाएगा। ये देखो। सो ये आप तभी यूज़ कर सकते हो कि जब आपके पास जो जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब पे एक ही चीज़ आप अप्लाई करना चाहते हो, तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। Then जो दूसरा तरीका आता है हमारे पास वो होता है ID base. अब अगर आपने HTML पढ़ी है तो आपको पता होगा कि ID क्या होती है, एक यूनिक आइडेंटिफायर होती है। और मैं आपको दोबारा से बताना चाहूँगा कि अगर आपने बाय एनी चांस HTML का कोर्स नहीं किया तो इधर देखो मेरे HTML का कोर्स इधर है और इसके अंदर मैंने 9 वीडियोस दी है टोटली, और उन 9 वीडियोस में मैंने आपको A to Z सारी चीज़ें समझाई हुई है। सो उसको जाके चेकआउट कर लेना प्लीज़। और टॉपिक पे वापस आते हैं, और एक CSS का भी प्लेलिस्ट है मेरी, CSS course in 2023 in Hindi, so उसको भी चेकआउट कर लेना, ये उसी का ही वीडियो है। सो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि मैं क्या बताना चाहता हूँ आपको। सो ID एक हमारे पास यूनिक आइडेंटिफायर होता है HTML के अंदर, और हम उसे तभी यूज़ करते हैं कि जब हमें कोई भी एलिमेंट को एकदम सेपरेट रखना है बाकी एलिमेंट से, तब हम उसका यूज़ करते हैं ताकि हम उसको अलग कर सके उस सारे एलिमेंट्स के अंदर से। सो अगर मैं ID base करना चाहूँ प्रॉपर्टी को और ID based element पे लगाना चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ पता है? मैंने इधर बहुत सारी क्लासेस बना दी है और मैंने इधर एक डिव बनाया और मैंने उसके अंदर ID लिखी है माई डिव, ठीक है, और इसके अंदर एक पैराग्राफ है, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, मैं इन क्लासेस को सबको निकाल देता हूँ सबसे पहले, because इनकी अभी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इसके अंदर माई डिव के अंदर हम काम करेंगे। सो अगर हमें ID के ऊपर से एलिमेंट पे CSS apply करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इधर लिखना पड़ेगा हैश और लिखना पड़ेगा माई डिव, ठीक है। और ये जो कर्ली ब्रेसेस है वो देने पड़ेंगे because ये इंपॉर्टेंट है और ये सिंटैक्स है बेसिकली। और अगर मैं इसका बैकग्राउंड कलर करूँ ब्लैक और इसका कलर करूँ, और अगर आपको नहीं पता कलर क्या है और आपको नहीं पता होगा तो मैं बता देता हूँ कि कलर हमारी एक प्रॉपर्टी होती है जिससे हम फॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते हैं और ये फॉन्ट के कलर को चेंज करने में काम में आती है। सो अगर मैं इस तरीके से दिखाऊँ तो ये देखो बैकग्राउंड कलर ब्लैक है और फॉन्ट का कलर वाइट है ताकि हमें टेक्स्ट दिखे, ठीक है। और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है और वियर्ड भी लग रहा है थोड़ा सा, सो इसको इग्नोर करेंगे हम। अब हम बात करेंगे हमारे तीसरे तरह के सिलेक्टर के बारे में, जो कि है क्लास बेस्ड सिलेक्टर। सो पहले हमने ये जो क्लास बनाई थी, जो div is class is equal to container लिखा था, मैंने इसके अंदर माई डिव 20 लिख दिया है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मेरे पास ऐसी दो डिव है, ठीक है, मेरे पास दो डिव है जिनके अंदर ये दोनों क्लासेस है और मैं इन दोनों डिव को सेम कलर और सेम हाइट विड्थ देना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, मैं इधर लिखूँगा डॉट माई डिव 20 और ये कर्ली ब्रेसेस जो भी है मैं इसको लिखूँगा बैकग्राउंड कलर। मैं अभी कोई अच्छा सा कलर देखूँगा, मैं अगर लिखूँ वाइट और कलर में मैं लिख दूँ ब्लैक। और मुझे पता है कि मैं बहुत अजीब अजीब से कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर रहा हूँ, बट एनीवेज उसको इग्नोर करो मेरे कलर कॉम्बिनेशन की चॉइस को, because मुझे नहीं आता कलर चूज़ करना, मैं कलर ब्लाइंड हूँ।
एनीवेज अभी हम देखेंगे तो ये देखो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है और बहुत ही नॉर्मल दिख रहा है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको वाइट ना रखते हुए मैं इस कलर पिकर का यूज़ करूँगा और ये VS code में थोड़ी अच्छी चीज़ है तो ताकि हम कलर को पिक कर सकते हैं। और ये RGB value produce करता है ये कलर पिकर। और कलर बेसिकली कुछ नहीं है यार, RGB values का खेल है। कुछ रेड है, कुछ ग्रीन है और कुछ ब्लू है, उनको मिक्स करके ही ये बनाया गया है। सो अगर मैं इसको देखूं तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। सो इसका प्रॉब्लम ये है कि मैंने ये जो एलिमेंट है इसके ऊपर रेड कलर करके रखा है, इसको खारिज करेंगे हम। सो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और आप क्लास सिलेक्टर का बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे अगर आपको पता है कि आप क्या कर रहे हैं और आपके डिव्स बहुत ज़्यादा है, आपके एक पेज के अंदर 10-10 20-20 डिव्स हैं और उनके अंदर बहुत 3-3 4-4 क्लासेस हैं, तो आप इसका बहुत यूज़ करेंगे। और जनरली हम वेब डेवलपमेंट के अंदर क्लासेस का यूज़ करते हैं। हाँ, हम आईडी का भी यूज़ करते हैं रेयर केसेस में, because वो कितने ही एलिमेंट होंगे जिनको हमें सेपरेट रखना होगा और सेपरेट एक एक एलिमेंट पे सारी प्रॉपर्टीज़ लगानी होंगी। सो वो भी यूज़ होते हैं, बट इतना ज़्यादा नहीं जितना क्लास यूज़ होती है। और अगर मैं एलिमेंट बेस्ड CSS की बात करूँ तो वो हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते, because हमें कभी कभी क्या होता है कि हमें कोई चीज़ अलग चाहिए और कोई चीज़ अलग चाहिए, तो वो क्या करता है, वो सारे के सारे जितने भी एलिमेंट्स होते हैं हमारे उनको चेंज कर देता है। सो उनका भी यूज़ हम ज़्यादा नहीं करेंगे, हम ज़्यादा यूज़ करेंगे इसका। सो I hope कि आपको पता चला होगा कि यह सिलेक्टर क्या होते हैं HTML के अंदर और किस तरीके से आप इनको यूज़ कर सकते हो। और आशा करता हूँ कि यार आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे। और अभी तक आपने प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो आप प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लीजिए। एंड HTML का भी कोर्स है मेरा इधर ही, सो आप उसको भी चेकआउट कर लीजिए, वो भी आपको ज़रूर देखना चाहिए। अगर आपको नहीं आती है HTML, basic HTML भी नहीं आती है, तो आप क्या कर सकते हो, आप बेसिक HTML के लिए इसको देख सकते हो। और टोटल 9 वीडियो है और 10वां वीडियो मैं कल परसों में पोस्ट कर दूंगा। सो I hope कि आपको अच्छे लग रहे होंगे वीडियोस, और अगर नहीं भी अच्छे लग रहे तो आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हो और शेयर कीजिए अपने वीडियोस को और अपने विचार कमेंट्स में बताइए। बाकी मिलते हैं कभी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। So thanks for watching with this video and I will see you in the next one.